हलो बच्चों जेही में दोज़ज़चोविश का क्वेशन है एट अप्रील सेकेंड सिफ्ट का अबजेक्ट अफ मास 0.2 केजी एग्जेक्ट सिंपल हर्मोनिक मोशन अलोंग X-Axis विद फ्रिक्वेंशी 25 बाई पाई हर्ड्स अट पोजिशन X is equal to 0.04 meter the object has a kinetic energy 0.5 joule and potential energy 0.4 joule the amplitude of the oscillation ठीक है यहाँ पर oscillation का amplitude पूछ रहा है देखिए यह SHM का question है बच्चों और SHM में अगर आपको में एक बार यहाँ पर थोड़ा रिकॉल करवा दू कि mean position के about object oscillate करता है mean position वो position होता है बच्चों जहाँ पर net force क्या होता है 0 होता है मतब object का acceleration भी 0 होता है ठीक है और यह दो extreme के बीच में oscillate करता है और जो दोनो extreme positions है उनका जो displacement होता है मतब displacement जो होता है mean position से extreme position इस ही को बोलते है हम लोग यहाँ पर amplitude तो जो यह maximum displacement है इसको amplitude बोलते है ठीक है तो यह positive amplitude आ गया displacement यह negative displacement तो यह amplitude हो गया ठीक है और इस पूरे oscillation में अगर कोई friction नहीं है कोई air friction नहीं है कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर energy conserve रहेगा throughout energy यहाँ पर conserve रहता है मतलब constant रहता है ठीक है मतलब potential energy plus kinetic energy is equal to constant रहेगा that is कि total energy होगा ठीक है कहीं पर अगर potential energy कम होगा तो potential energy कम होगा तो kinetic energy ज्यादा होगा जैसे मैं extreme की बात करूँ तो देखिए at extreme position मैंने इस पर पुड़ा एक lecture डाला हुआ बना करके at extreme position पर क्या होता है कि displacement maximum होता है और particle को यहां से velocity जिरो हो जाता है तो extreme पर potential energy होता है maximum ठीक है जब potential energy maximum होगा तो kinetic energy को 0 होना पड़ेगा क्योंकि maximum potential energy क्या हो गया जिरो तो अब अगर यह 0 हो गया और energy total constant रह नहीं है तो अगर यह 0 हो इसका मतलब total energy किसके बराबर हो जाएगा potential energy के बराबर हो जाएगा ठीक है अब यहां पर potential energy का formula कितना होता है तो potential energy का formula की बात करेगा हम लोग तो general formula होता हाफ m omega square a square ठेक है sorry general formula x square x मतलब displacement ठेक है तो extreme position पर क्या हो जाएगा at extreme तो at extreme position हो जाएगा बच्चों यह पूरा मतलब basic से समझा रहा हो आपको में ताकि कि किसी को को भी solution समझने भी दिक्कत नहीं हो हाफ कि एम omega square a square कि एक्स्ट्रेम position displacement a हो जाएगा चाहे आप left side में देखें यह राइट side में देखें ठीक है और total energy चाहे आप कहीं भी देखेंगा तो constant रहेगा चाहे आप यहां देखें यहां देखें यहां देखें यहां देखें total energy अकर हम लोग का मालूम हो गया तो हम लोग यहां पर ऐसे लिख सकते हैं कि total energy is equal to 0.5 plus 0.4 क्योंकि kinetic energy यहां पर 0.5 है और potential 0.4 है तो total energy always क्या रहेगा चाहे हम कहीं पर भी देखें 0.9 तो at extreme लिखें हम लोग क्योंकि हम लोग को क्या चाहिए यहां पर हम लोग को चाहिए amplitude तो at extreme position potential energy is equal to जैसा कि मैंने आपको अभी समझाया प्रूफ किया 0.9 हो जाएगा और half into mass mass कितना दिया हुआ इस पर देख लेक बाद 0.2 kg है तो आप यहां पर लिखिए half into mass 0.2 kg into m omega square होता है तो omega मतलब फ्रिक्वेंसी कितना है 25 by pi तो omega square मतलब की 2 pi into frequency और omega का value यह होता है 2 pi into frequency formula frequency है 25 by pi square into amplitude square तो यह 0.1 हो जाएगा तो 0.9 is equal to 0.1 pi से pi cancel हो जाएगा और 25 का squaring करेंगे आप तो यह 625 हो जाएगा into a square अब यह decimal यहां से हट जाएगा तो यहां पर सिर्फ 9 और इधर में 625 is equal to a square तो a is equal to क्या आएगा बच्चो 9 by 625 that is 3 by 25 तो यहां पर amplitude आएगा वो 3 by 25 हुआ बट इसको centimeter में convert करना यह तो में आ गया और एंसर में centimeter में पूछ रहा है तो हम लोग क्या करेंगे इसको 100 से multiply करेंगे ताकि centimeter में convert हो जाए तो 12 cm तो इसका answer हो जाएगा बच्चो 12 तो आई होप आपको पुरा समझ में आ गया होगा अच्छे से इदम बिल्कुल एंड मैं यह भी उमीद करता हूँ बच्चो कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसको प्लीज आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर कीजिए थैंक्यू बच्चों झाल